Welcome to Competition Star. Hello dears, इस वीडियो में हम लोग हाई कोर्ट से जो वैकेंसी आया हुआ है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। क्या चीज़ उसमें योग्यता है, क्या क्वालिफिकेशन है, कितना पोस्ट है, ये सभी के बारे में इस वीडियो में जानेंगे। तो देखिए, हाई कोर्ट का दो वैकेंसी लाया गया है। पहला वैकेंसी है इसका डीईओ का, डाटा एंट्री ऑपरेटर का। दूसरा वैकेंसी है सहायक ग्रेड थ्री का। तो इस प्रकार इसमें डाटा एंट्री ऑपरेटर का आठ पोस्ट निकला हुआ है, सहायक ग्रेड थ्री का 143 पोस्ट निकला हुआ है। टोटल यदि देखें तो एक सौ इक्यावन पोस्ट निकला हुआ है। ये एडवर्टाइजमेंट देख सकते हैं, हाई कोर्ट ऑफ छत्तीसगढ़ बिलासपुर के द्वारा जारी किया गया है। इसका जो है last date of receipt of application, तो भरने का लास्ट डेट है तीस दस दो हजार तेईस। ये डाटा एंट्री ऑपरेटर का है। डाटा एंट्री ऑपरेटर का फॉर्म भरने का लास्ट डेट है तीस दस दो हजार तेईस, मतलब तीस अक्टूबर दो हजार तेईस को। इसमें देखिए अलग अलग कैटेगरी वाइज डिवाइड किया गया है। तो ये जो पोस्ट है आठ है, पे लेवल इसका सिक्स है। सिक्स पे लेवल कहने का मतलब इसका जो है पेमेंट बेसिक सैलरी तो पच्चीस हजार तीन सौ से अस्सी हजार पाँच सौ है, लेकिन यदि आप लोग ज्वाइनिंग करते हैं, सिलेक्शन होता है, तो आप लोग को इन हैंड कैश बत्तीस हजार से पैंतीस हजार के बीच में जो है फर्स्ट मिलेगा। भत्ता वगैरह ऐड होके जैसे जैसे आप लोग का सीनियरिटी होगा सैलरी बढ़ते जाएगा। ठीक है, अब देखिए कैटेगरी वाइज देखते हैं तो जो जनरल है अनरिजर्व है, इसमें पांच पोस्ट निकला हुआ है और वन पोस्ट जो है वुमेन के लिए क्या है इंक्लूड है, मतलब आरक्षण है इसमें का समझिए। ठीक है, एक पोस्ट जो है वुमेन के लिए है। एससी कैटेगरी का दो पोस्ट है और ओबीसी कैटेगरी का वन पोस्ट है, मतलब इसमें एसटी को जो है आरक्षण नहीं दिया गया है। इस प्रकार आठ पोस्ट निकला है। हालांकि एसटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं जनरल में, ठीक है, एसटी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें से एक पोस्ट वुमेन्स के लिए जो है महिलाओं के लिए आरक्षित है। अब इसका हम लोग क्वालिफिकेशन की बात करते हैं, क्या इसमें योग्यता होनी चाहिए। तो इसका योग्यता जो है क्या दिया हुआ है देखिए, at least second class bachelor degree. कहने का मतलब यदि कोई द्वितीय श्रेणी में पास है, द्वितीय श्रेणी से पास है, ग्रेजुएट है, द्वितीय श्रेणी से ग्रेजुएशन होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए इसमें कंप्यूटर साइंस में और रिलेटेड सब्जेक्ट, कंप्यूटर साइंस में जो हो ग्रेजुएशन है द्वितीय श्रेणी से वो भी पास हो सकते हैं। यदि कोई तृतीय श्रेणी से पास है तो वो फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। ठीक है, मान लीजिए किसी का परसेंट आया है बयालीस परसेंट से वो ग्रेजुएट हुए हैं तो उन लोग फॉर्म नहीं भर सकते क्योंकि तृतीय श्रेणी में आ जाएगा। ठीक है, तो द्वितीय श्रेणी तक का जो है फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, या फिर सेकेंड क्लास बैचलर डिग्री और उसके पास क्या होना चाहिए, पीजीडीसीए का डिग्री होना चाहिए। ठीक है, ये जो है डीईओ के लिए फिर क्या रहेंगे, एलिजिबल रहेंगे। तो इतना मान के चलो पीजीडीसीए होना चाहिए। यदि पीजीडीसीए नहीं है, केवल ग्रेजुएशन है कंप्यूटर साइंस में तो भी अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, द्वितीय श्रेणी से पास होना चाहिए।
तो ये जो है दिया हुआ है आठ पोस्ट। इसमें देखिए एज देखते हैं, इसमें यदि एज देखा जाए तो एक एक दो हज़ार तेईस की स्थिति में कैंडिडेट को 21 साल का होना चाहिए, ठीक है। और मैक्सिमम एज कितना है तो मैक्सिमम एज 30 साल है। और यदि वो जो है छत्तीसगढ़ का निवासी है तो उसका एज 40 साल है। ये अदर स्टेट के निवासी के लिए है 30 साल और जो छत्तीसगढ़ के निवासी हैं उसके लिए 40 साल है। और इसमें भी जो है शेड्यूल कास्ट एससी का हो गया, एसटी का हो गया और जो ओबीसी का है इसमें जो है एज रिलैक्सेशन पाँच साल का मिला है, मतलब उन लोग 45 साल तक का एज जो है मान्य हो जाएगा इसमें। इस टाइप से ये जो है डाटा एंट्री ऑपरेटर का दिया हुआ है। इसमें इसके एग्जाम के बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा कि किस पैटर्न पे लिया जाएगा। तो देखते हैं आगे, रिटर्न रिटर्न टेस्ट होगा, पहला तो रिटर्न टेस्ट होगा, ठीक है, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। रिटर्न टेस्ट में 50 क्वेश्चन रहेगा मल्टीपल चॉइस का, ऑब्जेक्टिव लेवल का 50 नंबर का 50 क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। इसमें क्या चीज पता होना चाहिए, कंप्यूटर के बारे में पता होना चाहिए, जैसे Unix, open source operating operating system, ठीक है, Unix operating system, window NT operating system, other जितना भी कंप्यूटर नॉलेज है वो होना चाहिए, इंग्लिश लैंग्वेज होना चाहिए, जनरल नॉलेज और रीजनिंग, ये चार सब्जेक्ट जो है इसका पचास नंबर का होगा। और इसमें क्या लिखा हुआ है, there shall be no minus marking to qualify the said test, the candidate has to secure minimum बीस मार्क। कहने का मतलब क्या है कि माइनस मार्किंग इसमें नहीं है, ठीक है, माइनस मार्किंग जो है नहीं है इसमें, जो है मिनिमम बीस मार्क का जो है लाना होगा। The candidate has to secure minimum बीस मार्क का, लेकिन बीस मार्क का जो है लाना कंपलसरी होगा, ठीक है, सिक्योर हो जाएगा मतलब। उसके बाद होगा स्किल टेस्ट। कहने का मतलब देखिए पचास नंबर का लिखित पेपर होगा, तो इस पचास में से जिसका बीस नंबर आ जाएगा वो समझो पेपर टू के लिए क्वालिफाई हो जाएगा, ठीक है, पेपर टू के लिए क्वालिफाई हो जाएगा। पेपर टू जो है टाइपिंग टेस्ट होगा, जिसमें हिंदी का ढाई सौ वर्ड जो टाइपिंग करना रहेगा, दस मिनट में टाइपिंग करना रहेगा, ठीक है, ढाई सौ वर्ड दस मिनट में टाइपिंग करना रहेगा। इसका कहने का मतलब क्या है कि आप जो है ढाई सौ बटे यदि हंड्रेड टेन करोगे तो इसमें एक मिनट में पच्चीस वर्ड टाइपिंग करना है आप लोग को एक मिनट में, ठीक है। और 300 वर्ड इंग्लिश का 10 मिनट में टाइपिंग करना है, कहने का मतलब 30 वर्ड इंग्लिश का एक मिनट में टाइपिंग करना है। इसमें 25 मार्क का 25 मार्क का दिया जाएगा, किसी का लेट हो जाएगा तो नंबर थोड़ा कम हो जाएगा, इस टाइप से इसका किया जाएगा। अब देखिए इसमें क्या लिखा है, एक चीज जो है कि उबंटू लाइनेक्स लाइब्रऑफिस, ठीक है, Unicode font one by two mark to be deducted of each mistake. यदि कोई मिस्टेक करेगा तो उसमें आधा नंबर जो है कट जाएगा, ठीक है, एक मिस्टेक करने पे उसका आधा नंबर जो है कट जाएगा। और ये जो है टेस्ट किसमें होगा तो उबंटू लिनक्स लिब्रे ऑफिस यूनिकोड फॉन्ट में, मतलब ये जो है टाइपिंग का कोड है, जैसे हिंदी टाइपिंग कई लोग कृति देव में करते हैं ना, कृति देव का हिंदी टाइपिंग, तो ये कृति देव का नहीं है, ये लिनक्स का है, ठीक है। और क्या लिखा है, to qualify this test the candidate has to secure minimum 10 mark in each typing test up out of 25। तो इस 25 में से 10 नंबर लाना जो है सब में क्या है, कंपलसरी है, ठीक है। तो आप लोग का जो है जॉब सिक्योर हो जाएगा। अब इसके अनुसार से मेरिट टेस्ट लाएगा और मेरिट टेस्ट में जितना भी टॉप का 8 कैंडिडेट होगा उसको सिलेक्शन किया जाएगा। अब देखते हैं इसी में हम लोग हाई कोर्ट का सहायक ग्रेड 3 का वैकेंसी, तो इसका जो है फॉर्म अप्लाई करना 5/10/2023 से जो है स्टार्ट हो गया है। 5/10/2023 से फॉर्म भरना स्टार्ट है और 31/10/2023 तक इसका क्या है, लास्ट डेट है, ठीक है। इसमें देख सकते हैं अनरिजर्व में 72 पोस्ट है और 21 फॉर वुमेन एंड 4 दिव्यांग, 4 जो पोस्ट है वो दिव्यांग के लिए है और 21 पोस्ट जो है वुमेन के लिए आरक्षित है, ठीक है। एससी कैटेगरी में 23 पोस्ट है जिसमें से 6 वुमेन के लिए आरक्षित है और एक दिव्यांग के लिए। एसटी कैटेगरी में 28 पोस्ट है जिसमें से 8 वुमेन के लिए है, एक दिव्यांग के लिए। ओबीसी कैटेगरी में 20 पोस्ट है जिसमें से 6 वुमेन के लिए आरक्षित है, मतलब महिलाओं के लिए आरक्षित है, एक दिव्यांग के लिए आरक्षित है। इसमें क्या होना चाहिए, तो इसमें ग्रेजुएट का डिग्री होना चाहिए और यदि कोई डिप्लोमा कंप्यूटर कोर्स किए हैं तो उसका होना चाहिए, डिप्लोमा या आईटीआई कंप्यूटर में किए हैं वो भी फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एक सौ तिरालीस पोस्ट है। बाकी जो डिटेल है सेम हम लोग ऊपर में देखें ना, सेम वही चीज है। इसका भी एग्जामिनेशन का लेवल सेम मेरे ख्याल से वही है, देख लेते हैं, ठीक है, क्या दिया हुआ है इसमें। तो इसमें से इसमें भी देखिए सेम दिया हुआ है कि उसको इंग्लिश नॉलेज आना चाहिए, ठीक है। इंग्लिश नॉलेज, इंग्लिश नॉलेज में सेंटेंस बनाना आना चाहिए, मेकिंग ऑफ स्मॉल सेंटेंस, कि छोटा छोटा इंग्लिश में सेंटेंस कैसे बना सकते हैं, स्पेलिंग सब मतलब सही स्पेलिंग पता होना चाहिए, वोकेबलरी, ठीक है, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए। मतलब दो चीज क्या है, एक तो इंग्लिश का है, ठीक है, और दूसरा क्या है, कंप्यूटर का है। मतलब दो चीज है सिलेबस में मेंशन। इससे 50 नंबर का प्रश्न जो है पूछा जाएगा। उसके बाद फेज 2 हो जाएगा स्किल टेस्ट का, ठीक है, 50-50 नंबर का रहेगा, सेम टू ऊपर में देखे हैं वही चीज है इसमें। एज का भी सेम वही है, ठीक है, जो पहले देखे हैं। तो इस प्रकार इसमें दो सौ इक्यावन, सॉरी, एक सौ इक्यावन पोस्ट जो है लाया गया है। जिन लोग इंटरेस्टिंग होंगे उन लोग जो है फॉर्म अप्लाई कर लीजिएगा। फॉर्म जो है चालू हो गया, फॉर्म फिल करना, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। आप लोग इसी तरीके से नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं और एग्जाम का क्लास वाइज अच्छे से टॉपिक वाइज तैयारी करना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को ऑल पे रखिएगा ताकि जो भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपको प्राप्त हो सके। तो सभी को thank you, all the best.